आप अक्सर सुनते होंगे कि सीरिया, लीबिया, इराक में मुसलमानों पर काफ़ी जुल्म हुए हैं, लेकिन एक जगह ऐसी भी है जिसके बारे में कहा जाता है कि दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा सताए लोग कहीं हैं तो वो वही हैं। मैं बात कर रहा हूं अपने पड़ोसी देश म्यांमार के रखाइन प्रांत की। ऐसा मानवाधिकार के लोग कहते हैं, जो मानवाधिकार मामलों के जानकार हैं, कि रखाइन प्रांत में जो रोहिंग्या मुसलमान रहते हैं वो दुनिया में सबसे सताए हुए लोग हैं। नमस्कार, मैं पंकज कुमार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गजब इंडिया, जहां पर आज मैं बात करूंगा रखाइन प्रांत के बारे में और रोहिंग्या मुसलमानों के बारे में। रखाइन म्यांमार के उत्तर पश्चिमी छोर पर बांग्लादेश की सीमा पर बसा एक प्रांत है जो छत्तीस हजार सात सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में फैला है। इसकी राजधानी सितवे है। म्यांमार सरकार की 2014 की जनगणना रिपोर्ट के मुताबिक रखाइन की कुल आबादी करीब 21 लाख है, जिसमें से 20 लाख बौद्ध हैं। रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के करीब 10 लाख की आबादी को जनगणना में शामिल नहीं किया गया। रिपोर्ट में इस 10 लाख की आबादी को मूल रूप से इस्लाम धर्म को मानने वाला बताया गया है। जनगणना में शामिल नहीं की गई आबादी को रोहिंग्या मुसलमान माना जाता है। इनके बारे में कहा जाता है कि वे मुख्य रूप से अवैध बांग्लादेशी प्रवासी हैं। सरकार ने उन्हें नागरिकता देने से इनकार कर दिया है। हालांकि वो पीढ़ियों से म्यांमार में रह रहे हैं। रखाइन प्रांत में सांप्रदायिक हिंसा की शुरुआत साल 2012 में हुई। इस हिंसा में बड़ी संख्या में लोगों की जान गई और लाखों लोग विस्थापित हुए। बड़ी संख्या में रोहिंग्या मुसलमान आज भी जर्जर कैंपों में रह रहे हैं। फिलहाल लाखों की संख्या में बिना दस्तावेज वाले रोहिंग्या बांग्लादेश में रह रहे हैं। इन्होंने दशकों पहले म्यांमार छोड़ दिया था। 25 अगस्त साल 2017 को रोहिंग्या चरमपंथियों ने म्यांमार के उत्तर रखाइन में पुलिस पोस्ट पर हमला कर 12 सुरक्षाकर्मियों को मार दिया था। इस हमले के बाद सेना ने अपना अभियान चलाया और तब से ही म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों का पलायन जारी है। आरोप है कि सेना ने रोहिंग्या मुसलमानों को वहां से खदेड़ने के मकसद से उनके गांव जला दिए और नागरिकों पर हमले किए। अब सवाल ये है कि क्या रोहिंग्या मुसलमानों पर हुए अत्याचार के लिए म्यांमार सरकार दोषी है? म्यांमार में 25 साल बाद साल 2016 में आम चुनाव हुए। इस चुनाव में नोबेल विजेता आंग सान सूची की party National League for Democracy को भारी जीत मिली। हालांकि संवैधानिक नियमों के कारण वह चुनाव जीतने के बाद भी राष्ट्रपति नहीं बन पाई थीं। सूची स्टेट काउंसलर की भूमिका में है। हालांकि कहा जाता है कि वास्तविक कमान सूची के हाथों में ही है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सूची निशाने पर है। आरोप है कि मानवाधिकारों की चैंपियन होने के बावजूद वे खामोश रहीं। हालांकि देश की सुरक्षा आर्म्ड फोर्सेस के हाथों में है। यदि सूची अंतर्राष्ट्रीय दबाव में झुकती हैं और रखाइन स्टेट को लेकर कोई विश्वसनीय जांच कराती हैं तो उन्हें आर्मी से टकराव का जोखिम उठाना पड़ सकता है। उनकी सरकार खतरे में आ सकती है। जब इस मामले में उन पर दबाव पड़ा तो उन्होंने कहा था कि रखाइन स्टेट में जो भी हो रहा है वह रूल ऑफ लॉ के तहत है।
तो ये पूरी जानकारी थी रखाइन प्रांत के बारे में, रोहिंग्या मुसलमानों के बारे में और आंग सान सूची के बारे में। आखिर वहां पे वो कोई कार्रवाई क्यों नहीं कर पा रही हैं, आपने सब कुछ जाना इस वीडियो में। अगर आपके पास इससे संबंधित कोई जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि दूसरे लोग भी और ज़्यादा जान पाएं। अगर आप किसी खास दूसरे मुद्दे पर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में वो भी लिखिए, मैं वीडियो बनाऊंगा, अपलोड करूंगा और उससे आप देख पाएंगे। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। वैसे नीचे आपको एक बेल आइकन भी दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।